नवस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं फिल्मी बीट वैसे कर आप बिग बॉस देख रहे हैं तो अब आप ये कन्फ्यूज हो रहे होंगे कि आप बिग बॉस 14 देख रहे हैं या 13 क्योंकि घर के अंदर आ गए है पारज शाबला जिहां जो कि देवुलीना के एक कनेक्शन बन क्या हैं आप ये जानते ही हैं कि जहां पारज शाबला हों वहां पर कॉंट्रोवर्सी तो होंगी ही जी यहां पिछले सीजन में भी उन्होंने काफी कॉंट्रोवर्सी बटोरी थी लेकिन इस बार वो अपने पुराने रिलेशनशिप को यहां पर क्लियरिफाई करते हाला कि हम तो इंट्रस्टेट थे बिग बॉस 14 की गॉसप्स में लेकिन हमें मिला कुछ और मसाला जी हां जहां पर पारज शाबला ने अपनी एक्स गर्ल्फरेंड अकांशा पूरी की उड़ा दी पूरी तरह सिध्धजियां और घर वालों को बताए उनके ऐसे ऐसे किसे जिसे सुनकर आप भी हो जाएंगे हैरान तो चलिए आपको भी हम बताएंगे लेकिन अगर आप हमारे चानल पर नए हैं और आपने चानल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजेगा क्योंकि तब ही आपको मिलेंगी सारी गॉसप्स और लेटेस जी हां फिनाले आने वाला है और उसको लेकर टिकेट टू फिनाले टास्क भी घर के अंदर हुआ ऐसे में पारेश शाबडा जो की देबुलीना की सपोर्टर बन कर आए हैं वो यहां पर अपनी कहानी को बया करते हुए नजर आए पिछले सीजन में उनके रिलेशन्शिप क्लेयर करके आया था लेकिन अकांग्शापुरी मेरे पीछे पड़ी रही और यहां तक कि वो मेरी मा को भी इरिटेट करती थी और तो और उन्होंने ये भी कहा कि मैंने उससे कोई पैसे नहीं लिए नहीं मैंने उससे कहा कि तू मेरे लिए ब्रैंड्स भेजना और नहीं म भी हो इनका रिश्टा क्या है क्या नहीं यह तो यहाँ पर देखकर लगी रहा है कि यह लव एन हेट रिलेशनशिप नहीं है यह तो हेट अन हेट रिलेशनशिप ही है आप क्या कहते हैं हमें कमेंट्स के जरीए बताईएगा पसंद आई हो वीडियो तो लाइक शेर करना मत भूलेगा चानल को सब्सक्राइब कर दीजेगा एंड डू नाट फोगेट टो हीट दी बैल आइकन